एक दिन पार्वत्ती माता स्नान करने के लिए गई लेकिन वहाँ पर कोई भी रक्षक नहीं था इसलिए उन्होंने चंदन के पेस्ट से एक लड़के को अवतार दिया और उसका नाम गणेश रखा माता पार्वत्ती ने गणेश को आदेश दिया कि उनकी अनुमती के बिना किसी को भी घर के अंदर ना आने दिया जाए जब शिवजी वापस लोटे तो उन्होंने देखा कि द्वार पर एक बालक खड़ा है और जब वो अंदर जाने लगे तो उस बालक ने उन्हें रोक लि अब माता पार्वती वापस लोटी तो मों बहुत दुखी हुई और जोर जोर से रोने लगी शिवजी को जब पता चला कि वो उनका स्वेम का पुत्र था तो उन्हें भी अपनी गल्ती का एहसास हुआ शिवजी ने पार्वती को समझाने की बहुत कोशिश की पर वो नहीं और गणेशी का नाम लेते लेते और दुखी होने लगी अंत में माता पार्वती ने क्रोधित होकर शिवजी को अपनी शक्ती से गणेश को दोबारा जीवित करने के लिए कहा शिवजी बोले हे पार्वती मैं गणेश को जीवित तो कर सकता हूं पर किसी भी अन्य प्राण जब नंदी सिर खोज रहा था तो उसने सबसे पहले एक हाती को देखा तो वो उसका सिर काट कर ले आया। भगवान शिव ने उस सिर को गनेश के शरीर से जोड दिया और गनेश को जीवनदान दे दिया। शिव जी ने इसलिए गनेश जी का नाम गनपती रखा, बाकी सभी देवताओं ने भी उन्हें वरदान दिया कि इस दुनिया में जो कुछ भी नया कारे करेगा, पहले वो जैश्री गनेश को याद करेगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।